देवरानी जेठानी। एक दिन शिवानी और प्रज्ञा रसोई में खाना बना रही होती हैं। तभी प्रज्ञा को रसोई में एक चूहा दिखता है और वो ज़ोर से चिल्ला पड़ती है। दीदी, वो देखो चूहा! वो डर के स्लैब पर चढ़ जाती है।
<laughs> अरे चूहा ही तो है, तू तो ऐसे डर रही है जैसे तूने कोई भूत देख लिया हो। <laughs> कितनी डरपोक है तू भी ना प्रज्ञा। <laughs>
अब ज़्यादा हंसो मत दीदी, हर इंसान को किसी ना किसी चीज़ से डर लगता है।
लगता होगा, पर मुझे तो किसी चीज़ से डर नहीं लगता। <laughs> मैं तो बहुत बहादुर हूँ, पर तू <laughs> हद कर दी भाई, एक चूहे से डर गई है। <laughs>
एक दिन प्रज्ञा अपने कमरे से बाहर निकल रही होती है और तभी शिवानी उसे पीछे से आकर डरा देती है। प्रज्ञा एकदम से उछल पड़ती है। दीदी, ऐसे भी कोई मज़ाक करता है क्या?
<laughs> अरे जरा अपनी शक्ल तो देख, <laughs> एकदम बैंगन की तरह नीली पड़ गई है। <laughs> अरे मेरी देवरानी इतनी बड़ी डरपोक है, मुझे तो पता ही नहीं था। <laughs>
आप ऐसे चौंकाओगे तो कोई भी डरेगा ना।
अरे नाना, कोई बहाना अब काम नहीं आएगा। आज से ना तुम्हारा नाम है डरपोक प्रज्ञा।
शिवानी प्रज्ञा का मज़ाक उड़ाकर चली जाती है। प्रज्ञा शिवानी की मज़ाक उड़ाने की आदत से परेशान हो जाती है। जब देखो मेरा मज़ाक उड़ाती रहती है, इनकी शिकायत तो मम्मी जी से करनी ही पड़ेगी मुझे। प्रज्ञा अपनी सास के पास जाती है और उन्हें सारी बात बताती है कि किस तरह उसकी जिठानी उसके डर का मज़ाक उड़ाती है।
ओहो, तो बड़ी बहू को बड़ा घमंड है अपनी बहादुरी पर। कोई नहीं, अभी उसका घमंड तोड़ देते हैं। मेरे पास एक तरकीब है छोटी बहू, एक काम कर तू।
प्रज्ञा की सास उसे अपनी जेठानी को डराने का प्लान बताती है।
ये तो बहुत अच्छा आइडिया है मम्मी जी, क्या बात है। आइडिया सुनकर लग रहा है कि आप अपने बचपन में काफ़ी शरारती रही होंगी मम्मी जी। <laughs> अब आएगा मज़ा मेरी बहादुर जेठानी जी को। हम्म।
प्रज्ञा अपनी जेठानी को डराने का एक प्लान बनाती है। रात में वो शिवानी के पास जाती है और कहती है,
दीदी मुझे ना बहुत डर लग रहा है।
क्या हुआ मेरी डरपोक देवरानी?
दीदी, मैं छत पर गई ना तो मुझे ऐसा लगा कि कोई वहाँ है। ऐसा लगा जैसे मुझे कोई वहाँ देख रहा था, जैसे कोई साया।
अरे क्या बक रही हो, तेरा वहम होगा।
नहीं नहीं दीदी, आप चलो ना प्लीज़ मेरे साथ, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। मेरी एक साड़ी सूख रही थी, वही लानी है। प्लीज़ आप चलिए ना ऊपर मेरे साथ।
ओफो, चल।
प्रज्ञा शिवानी को बहाने से छत पर ले जाती है और वो उसके पीछे चल रही होती है।
ले आ गए हम छत पर। कहाँ है भूत? दिखा, कहीं तो है नहीं।
तभी प्रज्ञा चुपके से सीढ़ियों पर छुप जाती है और शिवानी छत पर अकेली रह जाती है।
अरे प्रज्ञा, कहाँ चली गई?
प्रज्ञा एकदम से सीढ़ियों का दरवाज़ा बंद कर देती है। अब शिवानी को डर लगने लगता है।
मैं नीचे चली जाती हूँ।
लगता है प्रज्ञा भी नीचे ही चली गई है। तभी उसके सामने एक खुले बाल, सफ़ेद साड़ी में औरत खड़ी होती है। शिवानी उस औरत को देखकर डर जाती है।
हाल तू जलाल तू आई बला को टाल तू, हाल तू जलाल तू आई बला को टाल तू।
चुड़ैल की हँसी सुनकर शिवानी बुरी तरह डर जाती है।
नहीं नहीं, मुझे छोड़ दो, भगवान के लिए मुझे छोड़ दो। नहीं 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 नहीं, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगी, मैं तेरा खून पी जाऊँगी।
तभी चुड़ैल की हँसी उसकी सास की हँसी में बदल जाती है। मम्मी जी, ये तो मम्मी जी की आवाज़ है। शिवानी आँख खोलती है तो सामने उसकी सास चुड़ैल का मेकअप करके खड़ी होती है और प्रज्ञा और उसकी सास ज़ोर ज़ोर से हंस रहे होते हैं।
क्यों मेरी बहादुर जेठानी जी, आप तो कहती थी कि आप किसी से नहीं डरती।
ये तुमने अच्छा नहीं किया प्रज्ञा, और सासू माँ आप भी इसके साथ मिलकर।
और नहीं तो क्या बहू, तुम अब मेरी छोटी बहू का ऐसे मज़ाक बनाओगी तो मुझे तो चुड़ैल बनना ही पड़ेगा ना।
प्रज्ञा और उसकी सास और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं और शिवानी गुस्से में नीचे चली जाती है।